एसएससी ने जब अपनी नई वेबसाइट लॉन्च की थी ना, तो वहाँ पर एक अपडेट, एक बहुत बड़ा अपडेट है, क्योंकि एसएससी ने अपनी पुरानी वेबसाइट से नई वेबसाइट पे शिफ्ट कर लिया। लेकिन वहाँ पर जब आप लोग अपने फॉर्म भर रहे होंगे तो एक सबसे ज्यादा दिक्कत जो स्टूडेंट को हो रही थी वो थी कि वहाँ पे सर फोटो अपलोड नहीं होते, फोटो सिग्नेचर वगैरह अपलोड करने में आपको दिक्कत आ रही थी। तो एसएससी ने इसका भी सोल्यूशन निकाला, क्योंकि ये टाइम जो है ऐसा है जिस टाइम पे बहुत सारे नोटिफिकेशन आ रखी है, अगर ऐसे में अगर एग्जाम फॉर्म सही टाइम पे फिल नहीं होगा तो बाद में एसएससी ही इसकी जिम्मेदार होगी। इस कारण से क्या किया एसएससी ने अपना एक पहली बार अपना एक ऑफिशियल ऐप लॉन्च कर दिया, क्योंकि आजकल ऐप का कुछ ज्यादा ही क्रेज है और ऐप पर आप लोग जानते हैं थोड़ा ज्यादा कन्वीनियंट और स्मूथ होती हैं चीजें, और यहां पर आप लोगों को फोटो अपलोड करने में दिक्कत नहीं आती। चलो एक बार शुरू से समझते हैं इसको जल्दी से। तो एसएससी की जब आप लोग नई वेबसाइट ssc.gov.in पे जाएंगे तो यहां पे जो सबसे पहला नोटिफिकेशन है उस पर लिखा हुआ है official app for of the staff selection commission. जैसे इसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक, uh, आपको एक डॉक्यूमेंटेशन मिलेगी जिसमें बता रखा है it is inform that candidate may use the commission official app. अब जितने भी कैंडिडेट हैं वो ऑफिशियल जो कमीशन का जो ऑफिशियल ऐप है जो कि Play Store पर अवेलेबल है, वहां पर जाकर के आप गूगल Play Store पर अवेलेबल है, इस पर जाकर के आप लोग क्या कर सकते हो, अपने जितने भी अपना जो फोटोज है, सिग्नेचर है, उसको आराम से अपलोड कर सकते हो, अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हो। ठीक है, तो जैसे आप लोग जब इसको यहां से इस तरीके से आप लोग कॉपी पेस्ट करेंगे, यहां से आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, सर्च भी कर सकते हैं अपने गूगल Play Store पर जाकर के। तो जैसे मैंने यहां से इसको कॉपी किया, कॉपी करके जब मैं इसको Play Store में ओपन करूंगा तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखेगा। ठीक है, then उसके बाद जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा दिखाई देगा माई एसएससी, जिसमें आप लोग देख सकते हो कितने सारे डाउनलोड्स हो भी चुके हैं, क्योंकि एसएससी में कितने स्टूडेंट कैंडिडेट्स अप्लाई करें। आपने नहीं किया तो अभी तक इसको कर लीजिए। ठीक है, जहां से आप देख सकते हैं ये एसएससी का ऑफिशियल ऐप है, जिसमें नीचे भी आप लोग जाएंगे तो लिखा हुआ है कि कि this is the an attachment. ये आपका पूरा जो ऑफिशियल ऐप है इसको पूरा यहाँ पे बताया गया अबाउट ऐप, जिसमें आप जाके पढ़ सकते हैं। अब देखो इस ऐप में क्या-क्या चीजें आप लोगों को एक्सप्लेन की गई हैं। ठीक है, सबसे पहले आपको दिखाया गया कि इसका इंटरफेस कैसा दिखाई देगा। ठीक है, मेरे आप जूनियर इंजीनियर के लिए किसके लिए आपने अप्लाई किया है, प्रीव्यू देख सकते हैं आप लोग। ये जितना भी इंटरफेस है वो बहुत ही सुंदर तरीके से बना रखा है। दूसरा इसका मैं एक फोटो दिखाता हूं आपको कि आप इसमें रजिस्टर कैसे करेंगे। तो आपका नाम, आपका पासवर्ड या आपका कैरेक्टर, जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पे कैप्चा फिल करना पड़ेगा, आप इससे लॉगिन कर सकते हैं अपने रजिस्ट्रेशन नंबर से या यूजर नेम से और पासवर्ड की सहायता से। उसके बाद आपको बताया गया कि जब भी कभी आपको फोटो अपलोड करना है तो ये एक इनवैलिड तरीका है फोटो अपलोड करने का। तो इसमें जो फोटो अपलोड होगा वो कुछ इस तरीके से आप लोगों को कुछ गाइडेंस दिए गए कि जैसे आपके पास दिख रहा है यहाँ पे लाइट नहीं तो लिखा है find a place with good lighting and plain background. पीछे आपका जो बैकग्राउंड हो प्लेन, जरूर नहीं कि व्हाइट ही हो, ऐसा भी दिख रहा है कि यहाँ पे ये भी हो सकता है फोटो सेलेक्ट, तो प्लेन बैकग्राउंड हो, लाइटिंग बहुत अच्छी हो, आपको कैमरे को आपके आई लेवल पर रखना है। तीसरा लिखा है कि frame yourself right in front of the webcam looking straight, मतलब कि आपको खुद को वेबकैम या कैमरे के सामने इस तरीके से रखना है कि आपको पता चले कि आप एकदम स्ट्रेट वहां पे खड़े या बैठे हुए हैं और सीरियसली आप लोग कैमरे की तरफ देख रहे हैं। उसके बाद लिखा हुआ है candidate shouldn't wear cap, candidate को वियर कैप वियर नहीं करना, मास्क नहीं लगाना, ग्लासेस नहीं पहनने, ठीक है।
और लिखा है while taking a live photo, जब भी कभी आप लाइव फोटो ले रहे हो तो आप लोगों को ये इनमें से कुछ भी चीजों को नहीं करना है, लेकिन कैप पहनना या फिर आपको बता रखा है कि मास्क पहन लिया आपने, ग्लासेस पहन लिए, ये सारे देख सकते हैं आप लोग। ग्लास वाला कैंसिल होगा, लाइट जहां पे कम होगी वो कैंसिल होगा, आई लेवल पे अगर कैमरा नहीं है वो कैंसिल हो जाएगा, मास्क वाला कैंसिल हो जाएगा। फाइनली जिसमें सारी ही चीजों को ध्यान रखते हुए फोटो खींचा जाएगा वो आपके लिए क्या हो जाएगा, एक बढ़िया ऑप्शन रहेगा, ठीक है। मतलब एक अच्छा एक बार में आपका फोटो जो है एक्सेप्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद में जब आप लोग उसको अपलोड कर देंगे तो आपकी एडिशनल पर्सनल डिटेल्स, एजुकेशनल जो डिटेल्स हैं वो सारी चीजें आप लोग अपलोड कर सकते हो, अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हो। और फाइनली आपके पास में एक ऐसा मैसेज दिखेगा, the your photograph has been uploaded successfully. तो इस तरीके से आपका ऐप काम करेगा। तो इसको जल्दी से जाकर के डाउनलोड कर लीजिए और अपने एसएससी के अब फॉर्म फिलिंग में या एसएससी के रजिस्ट्रेशन में आप बिल्कुल भी देरी मत कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.